हनुमान जी को शरीर से जुड़ा हुआ कोई भी संबंध हनुमान जी को जगा नहीं पाया, चाहे वो बुद्धि का हो, चाहे वो पिता पवन का संबंध बताया हो, लेकिन हनुमान जी नहीं जागे। लेकिन जैसे ही कहा ना राम काज लगी तब अवतारा, तो हनुमान जी उठे, तो हनुमान जी जागे। ये संकेत है। हम लोग जब संसार में कोई काम करने चलते हैं तो अपने संबंधों के लिए करने चलते हैं, अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए। इससे आगे हम सोच पाते हैं। लेकिन हनुमान जी ने संकेत दिया, जीव का सबसे पहला संबंध भगवान से है। इसलिए भले ही अपना काम छोड़ देना, लेकिन धर्म का काम सबसे पहले करना, राम का कार्य सबसे पहले करना। हनुमान जी ने ये दर्शन कराया। तो जब हनुमान जी छोटे थे उस समय ऋषियों का शाप हनुमान जी को मिला, ऐसी कथा आती है। और हनुमान जी का जो अपार बल था वो बल भूल जाते थे हनुमान जी, और जब कोई याद दिलाता तो याद आती। जब थोड़े से और बड़े हुए, माता पिता ने हनुमान जी की शिक्षा के लिए व्यवस्था की, तो शिक्षा के लिए कहाँ जाएं? सूर्य नारायण के पास गए। सूर्य नारायण ने देखा कि ये वही बालक है जो बचपन में हमें ही खा गया था। हनुमान जी ने बाल समय रवि भक्ष लियो ना, अभी आपको कथा में सुनाया। और गुरु बनाने का जब नंबर आया तो हनुमान जी गए सूर्य नारायण के पास, महाराज आप हमें शिक्षा प्रदान करो। सो सूर्य नारायण सोचने लगे, बचपन में ही जिन्होंने हमें खा लिया, अब हम उसको क्या शिक्षा दें। सूर्य नारायण ने सीधा सीधा मना तो नहीं किया, क्योंकि देखो गुरु की आवश्यकता प्रत्येक जीव को है। और विशेष रूप से हम लोग देखें, गुरु जब तक जीवन में नहीं है तब तक आपके जीवन में शुभ संस्कारों की कमी बनी ही रहती है। सद्गुण कब आते हैं, सद्गुण कब जागते हैं और सद्गुण कब पल्लवित होते हैं? जब गुरु कृपा जीवन में आए तब। इसीलिए हमारे यहाँ कहा गया है, गुरु बिन भव निधि तरई न कोई। बिना गुरु के संसार सागर से कोई पार नहीं हो सकता। मेरा कोई न सहारा बिन तेरे, गुरुदेव सांवरिया मेरे। मेरा कोई न सहारा बिन तेरे,
गुरुदेव
अपने अपने गुरुदेव को स्मरण करके मानसिक रूप से प्रणाम करते हुए गाओ। जो संसार में निगुरा है ना, निगुरा जानते हो, जिसका कोई गुरु नहीं, वो सही रास्ते से भटक जाता है और संसार में ऐसे रास्ते पर चल देता है जिस रास्ते का अंत पतन ही है। गुरु होगा जीवन में तो आपको सही रास्ता दिखाता रहेगा।